Hello student, how are you? Hope all of you are doing well. स्वागत है आप सभी का teachers adda के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे और आज हम जानेंगे कि किस तरह से हम अपनी बिहार बीपीएससी के 2.0 का ऑनलाइन भरेंगे फॉर्म स्टेप बाय स्टेप। तो सबसे पहले गूगल पे आ जाएंगे, बीपीएससी पे क्लिक करेंगे, ठीक है, बीपीएससी सर्च करेंगे, पहली लिंक आएगी उस पर क्लिक करेंगे, ठीक है, आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा, अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे, ठीक है, यहाँ साइड में लिखा आएगा use the following link to submit your online application, इस पर क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करते ही, ठीक है, ये आपको एक दूसरे पेज पर रीडायरेक्ट कर देगा और ये आपके सामने कुछ ऐसा पेज खुल जाएगा जिसमें आपका ये जो इन्फॉर्मेशन है, log in, user name, password, captcha, ठीक है, ये आप तब एक्सेस कर पाएंगे जब आप एक बार अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। तो रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर देंगे आप, उसके बाद आप इस चीज़ को एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। नाउ पहले नीचे आ जाते हैं, थोड़ा सा नीचे आएंगे तो हमको काफ़ी सारी चीज़ लिखी दिखेगी, advertisement number, name of examination, online registration start date, registration end date, last date of payment, online application end date, download advertisement, instruction to fill, online application और click to apply. Apply online पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं आपकी फॉर्म भरने की प्रोसेस स्टार्ट हो जाती है, या मैं कहूँ रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस स्टार्ट हो जाती है। अब देखिए रजिस्ट्रेशन ऑफ फॉर्म भरना ये क्या है, थोड़ी देर बाद चर्चा करेंगे। अब देखिए इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बहुत सारे लोगों के ये डाउट हो गया कि सर मैं एसएसटी का ये स्टूडेंट हूँ, मैंने इतने साल पढ़ा हुआ है, मेरे ये सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन थे, ठीक है, आ, क्या मैं भर सकता हूँ कि नहीं। जैसे कि आपका जब आप इसे डाउनलोड करेंगे एडवर्टीजमेंट को, ठीक है, तो आपके कई सारे आपके यहाँ पे क्या हो जाएंगे, <clears throat> page number 5 या 6 पे ऐसा आपका लिखा होगा, 6 टू 8 वाले में पेज नंबर 6 पे, ठीक है, तो ये लिखा हुआ है कि अगर आप बेसिकली, ठीक है, एसएसटी से भरना चाहते हैं, एसएसटी के शिक्षक बनना चाहते हैं, तो स्नातक स्तर पर इतिहास, भूगोल, राजनीति शास्त्र, दर्शन शास्त्र, अर्थशास्त्र, वाणिज्य, मनोविज्ञान, समाजशास्त्र, गृह विज्ञान, मतलब हिस्ट्री, पॉलिटी, ठीक है, आपका इकोनॉमिक्स, सोशोलॉजी, कॉमर्स, ठीक है, आपका होम साइंस, ये साइकोलॉजी, ये सारी अगर आपने इनमें से कोई दो पढ़े हो तो आप भर सकते हो। बट यहाँ पे तो ये नहीं लिखा कितने साल पढ़ा होना चाहिए, 2 साल, 1 साल, 3 साल। तो बहुत सारे लोग सोच रहे हैं कि 1 साल में पढ़ के वो निकल जाएंगे, बहुत सारे कह रहे हैं कि 2 साल में पढ़ना होगा, ठीक है। देखिए रिक्रूटमेंट रूल जो कहता है वो ये कहता है कि या तो आपने तीनों साल पढ़ाओ वो 2 सब्जेक्ट, नहीं तो मिनिमम 2 साल पढ़ाओ, ठीक है। बट स्टिल कईयों सारे आपके है ना बहुत अच्छे अच्छे टीचर्स होंगे जिन पे आप बहुत ज़्यादा भरोसा करते होंगे, उन्होंने बोल दिया ऐसा तो कहीं लिखा नहीं है इसमें, ऐसा ही ना ही साइंस में लिखा है कि गणित, भौतिकी, रसायन विज्ञान इनमें से कोई 2 विषय पढ़े हो, ये तो नहीं लिखा साल कितना पढ़ाओ। रिक्रूटमेंट रूल्स तो यही बोलता है। अब आप बोलोगे कि सर आप गलत बता रहे हो, हमारे सर ने तो ये बताया था कि एक भी साल पढ़ाओ तो चल जाएगा। तो देखिए दूसरी चीज़ एक और पे बात कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपका एक पॉइंट लिखा गया है कि महिला उम्मीदवारों को 55% अंक चाहिए। अब बिहार में जो महिला हैं, ठीक है, अग, उनको अगर 82 मार्क्स आ रहे हैं सी टेट में या फिर बी टेट में, ठीक है, तो वो अप्लाई कर पा रही है। बट अगर आप 82 को 150 से डिवाइड करोगे तो इट इज़ 54.6, मतलब टोटल 55% नहीं है। बट 83% वाले जो हैं, ठीक है, जो आपकी बिहार वाली है वो तो भर सकती है, बट जो अदर स्टेट वाली है 83% है जिनके, मतलब सॉरी 83 मार्क्स है जिनके, उसका अगर आप 55% देखोगे तो 150 से जब आप डिवाइड करोगे तब आ रहे हैं क्या 55.44 या 66 आ रहे हैं, ठीक है। बट स्टिल उनमें से बहुत सारी महिलाओं को बाहर कर दिया गया। बट यहाँ तो कहीं नहीं लिखा है कि बिहार की महिला होनी चाहिए, कहाँ की होनी चाहिए। तो कुछ लोग बोल रहे हैं कि भाई आप भर सकते हो, कुछ लोग बोल रहे हैं आप नहीं भर सकते, ठीक है। तो कैसे क्लैरिफाई करूं मैं अपना ये सारे डाउट, जितने भी डाउट है मैं कौन से चैनल पे भरोसा करूं, ठीक है, मुझ पे भरोसा करूं, एक्स वाई जेड किसी और फैकल्टी पे भरोसा करूं, किसी और बड़े टीचर पे भरोसा करूं। तो देखिए, ठीक है, आपको जिस पे भरोसा करना है भरोसा करिए, बट मैं आपको इसका एक बहुत अच्छा सॉल्यूशन दे देता हूँ, ठीक है। आप मेरी बातों पे मत भरोसा करिए, कोई बात नहीं, आप इधर लिखे हुए पे भरोसा मत करिए, कोई बात नहीं, रिक्रूटमेंट रूल्स पे भरोसा मत करिए, कोई बात नहीं। बट जब आप इस पेज को खोलते हो तो थोड़ा सा नीचे जाओगे, थोड़ा सा नीचे जाओगे तो यहाँ देखो ये लिखा हुआ है contact with BPSC for any query regarding filling of online application form, please call nine two nine seven seven three nine zero one three. तो इससे आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो जितने लोगों को डाउट है कि भाई मैं भर सकता हूँ कि नहीं, मैं इसके लिए एप्लीकेबल हूँ कि नहीं, मैं अदर स्टेट से हूँ और मेरे है ना इतने नंबर है, मतलब 90 नहीं है या फिर एट, मतलब 90 है तो, तो आप भर ही दोगे, या फिर अगर 82 है, 90 से कम है, ठीक है, 82 है, 83 है, क्या मैं एलिजिबल हूँ कि नहीं, वो आप इस नंबर पे कॉल करिए और पता कर लीजिए कि आप भर सकते हो कि नहीं। अब बात करते हैं कि फॉर्म कैसे भरना है। तो सबसे पहले फॉर्म भरने से पहले कुछ चीज़ों पे और चर्चा कर लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले देखिए, आपका जो इस बार का ऑनलाइन आवेदन भरने से पूर्व अभ्यर्थी को सुनिश्चित करना है कि उसके पास एक वर्किंग ईमेल आईडी होनी चाहिए, एक मोबाइल नंबर होना चाहिए, ठीक है। और ये आपका टिल द एंड ऑफ, जब तक आप सिलेक्शन नहीं लेते थे तब तक आपका यही रहेगा। ऑफिशियल वेबसाइट पर प्रदर्शित संबंध विज्ञापन अंकित बिंदुओं को ध्यानपूर्वक अध्ययन के लिए एवं विज्ञापन के अनुरूप सभी वांछित प्रमाण पत्र दस्तावेज मूल रूप से अभ्यर्थी के पास उपलब्ध हो। फिर आप जो भी डॉक्यूमेंट्स लगेंगे उनकी जो फोटोज होगी वो 100 केबी या फिर 100 केबी से कम की प्रति होनी चाहिए। अब अगर आपको फोटोशॉप का यूज़ करना आता है तो उसका साइज़ घटा लीजिए, अदरवाइज साइबर कैफे चले जाइए, उससे बोल दीजिए मेरे जितने भी ये डॉक्यूमेंट्स हैं इसका पीडीएफ कॉपी बनाए और 100 केबी से इसका कम होना चाहिए साइज़। और जो आपके बेसिकली हस्ताक्षर स्कैंड इमेज की कॉपी रहेगी, ठीक है, जो उनकी इमेजेस रहेगी, जो उसकी पीडीएफ अपलोड होगी, वो 15 केबी से कम की होनी चाहिए। तीसरी चीज़ आपकी जो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप जहां से भी फॉर्म भर रहे हैं, ठीक है, वेबकैम की क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। और नंबर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, जो बैकग्राउंड होना चाहिए वो सफ़ेद या हल्के रंग का होना चाहिए, चटकदार नीला पीले के नीचे मत करवा लेना। ये आपका बिहार लोक सेवा आयोग पटना का दिया गया है। अब उसके बाद ठीक है, ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने से संबंधित तिथि एवं अन्य निर्देश निम्नलिखित है। सबसे पहले इस बार थोड़े चेंजेस देखने को मिलेंगे, ठीक है। निबंधन एवं भुगतान प्रारंभ करने की तिथि, ठीक है, पाँच तारीख से चालू हो चुके हैं और ये चौदह तारीख तक रहेंगे, ठीक है। मतलब आप अपना रजिस्ट्रेशन चालू कर लीजिए और ये रजिस्ट्रेशन आखिरी है चौदह तारीख तक। इसके बाद अगर आप रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो सत्रह तारीख आखिरी डेट है, ठीक है। इस रजिस्ट्रेशन में ये होगा कि आपकी एक आईडी जनरेट हो जाएगी, उसके बाद हम आपका एक बार आप रजिस्टर कर चुके हो तो उसके बाद आपका फॉर्म फिल करवा लेंगे, ठीक है। तो आखिरी डेट आपका सत्रह तारीख है, बट सत्रह तारीख कब है, ठीक है, एक्स्ट्रा फाइन देने के बाद, अदरवाइज चौदह तारीख आखिरी डेट है। अगर आप सत्रह के बाद सोचते हो कि मैं रजिस्ट्रेशन करूं सारे डाउट क्लियर करके, तो पॉसिबल नहीं है, आप फॉर्म नहीं भर पाओगे। एक बार आपने रजिस्ट्रेशन कर दिया और पेमेंट कर दी, उसके बाद आपका दस तारीख से फॉर्म भरना चालू हो जाएगा और ये रहेगा आपका पच्चीस तारीख तक, और ये अविस्तारणीय है, मतलब इसके बाद डेट को बढ़ाया नहीं जाएगा। तो इस बार क्लियर कट है, डेट नहीं बढ़ेगी फॉर्म भरने की, ये नहीं कि बाद में और बढ़ा दी दो तीन दिन की, सर फॉर्म भर लेंगे आराम से, ठीक है। नौ दूसरी चीज क्या फीस है, सामान्य अभ्यर्थियों के लिए साढ़े सात सौ, अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जनजाति के लिए दो सौ रुपये, सभी आरक्षित अनारक्षित वर्ग की महिला के लिए दो सौ रुपये, दिव्यांग अभ्यर्थी चालीस परसेंट या उससे अधिक के लिए दो सौ रुपये, अन्य सभी उम्मीदवारों के लिए साढ़े सात सौ रुपये, ठीक है। बट जब आप ये फॉर्म भरते हो, ठीक है, तो आपसे एक बेसिकली आइडेंटिफिकेशन नंबर मांगता है, जो कि आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड या फिर ड्राइविंग लाइसेंस है। आधार कार्ड है फाइन इनफ, आपका साढ़े सात सौ ही लगेगा। आधार कार्ड नहीं है आपके पास, आपने ड्राइविंग लाइसेंस अपलोड किया या फिर आपने अपलोड किया क्या बेसिकली पैन कार्ड, तो आपको दो सौ रुपये एक्स्ट्रा पेमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। अब कैसे भरते हैं फॉर्म, उस पर आ जाते हैं भाई, कैसे करें रजिस्ट्रेशन। फॉर्म तो हमारा बाद में भरेगा, फॉर्म कब से भरे जाएंगे, ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ करने की तिथि दस तारीख। अभी केवल हमारा चल रहा है रजिस्ट्रेशन कि हाँ भैया हम एग्जाम दे सकते हैं। उसके बाद तुम्हारी मार्कशीट की कॉपी, ये कॉपी, उसकी कॉपी, सबकी जो भी दस्तावेज है वो लगवाएंगे, फोटो वोटो लगवाएंगे। अभी फोटो वोटो नहीं लगवा रहे, अभी केवल तुम्हें रजिस्टर करवा रहे, ठीक है। तो वापस से आ जाते हैं, ठीक है, इसी जगह पे अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करिए, ठीक है। जैसे ही आप अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे, ये एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म खुलेगा जिसमें advertisement number, name of exam होगा, कैंडिडेट का पहला नाम, पूरा नाम, मिस्टर है, मिसेस है, मिस है, वो भरे, कैंडिडेट का बीच का नाम भरे, कैंडिडेट का लास्ट नाम भरे। देखिए जिन जिन पॉइंट पे स्टार लगा है वो मैंडेटरी है, वो भरना अनिवार्य है। चाहे स्टार नहीं लगा है, जैसे मिडिल नेम पे नहीं लगा, लास्ट नेम पे नहीं लगा, अनिवार्य नहीं है।
फादर का नाम भरे, हस्बैंड का नाम है तो भर ले, बॉयज़ का हस्बैंड होगा नहीं, वाइफ का नाम पूछा नहीं तो कुछ नहीं करे, छोड़ दे। Mother name, enter mother name. अब देखिए यहाँ है सेलेक्ट आईडी टाइप, अगर आप आधार कार्ड है आपके पास तो आधार नंबर डाल दीजिए, ठीक है, आगे बढ़ जाइए, कोई बात नहीं, आपको साढ़े सात सौ रुपये देने पड़ेंगे। बट अगर आपके पास पैन कार्ड है तो यहाँ पे देखिए एक वार्निंग आएगी, if you choose PAN card then additional fee of दो सौ will be paid, okay कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पैन कार्ड का नंबर, फादर नंबर और डेट ऑफ बर्थ भरनी पड़ेगी, ठीक है। और इसका क्या लगाना पड़ेगा, पीडीएफ लगाना पड़ेगा। अगर ये नहीं है, ड्राइविंग लाइसेंस है तो इसके लिए भी दो सौ रुपये देने हैं। यहाँ पे आपको अपना blood group, date of issue driving licence की और डेट ऑफ एक्सपायरी दे रही है, उसका पीडीएफ लगाना पड़ेगा। और किसी का भी पीडीएफ लगाए सौ के बी से कम साइज की लगाए। आधार नंबर चूज कर रहे हैं तो डायरेक्ट आपको आधार नंबर डालना है, पीडीएफ लगाना है, ठीक है। Are you citizen of India, अगर हाँ तो येस पे क्लिक करें, ठीक है। Are you permanent resident of Bihar, अगर हाँ तो येस पे क्लिक करें। अब जैसे ही आप येस पे क्लिक करते हो तो परमानेंट रेजिडेंट सर्टिफिकेट डिटेल, उस सर्टिफिकेट का नंबर, ठीक है, और इशू डेट आपकी, ठीक है, उसमें डालनी पड़ेगी और उसका आपको पीडीएफ लगाना पड़ेगा, ठीक है, जो कि आपका बेसिकली मूल निवासी है ना। नेक्स्ट थिंग इज, अगर आप नहीं है तो नो पे क्लिक करेंगे तो ऐसा कुछ भी नहीं लगाना है, ठीक है। अब देखिए जैसे ही आपने येस पे क्लिक किया, ये नीचे के ऑप्शन खुल जाएंगे जिसमें आपका क्या लिखा है, do you belong to any reserve category, yes, ठीक है। अगर येस है तो आपकी कौन सी कैटेगरी है, इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन है, शेड्यूल कास्ट है, शेड्यूल ट्राइब है, इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास है, बैकवर्ड क्लासेस है, ठीक है। जो भी है आपका, जैसे ईडब्ल्यूएस है तो आपकी कास्ट का नेम क्या है, जो भी कास्ट है आपकी, ठीक है, कश्यप है, जो भी है वो एक्स वाई जेड डाले, ठीक है, उसका सर्टिफिकेट लगा, इशू डेट लगा। अगर बिहार से मान्य है तो इस पर क्लिक करें, अदर स्टेट से मान्य है तो इस पर क्लिक करें, सर्टिफिकेट का पीडीएफ अपलोड करें। एससी है तो भी यही करना है, एसटी है तो भी यही करना है, ईबीसी है तो भी यही करना है, बीसी है तो भी यही करना है। बट अगर आप लोग, ठीक है, बेसिकली ये चूज करते हैं कि नो, नहीं भाई मैं तो बिहार का नहीं हूँ, तो ऑटोमेटिकली ये सारे के सारे जो आपके S C, S T, E W S, E B C, B C वाले ऑप्शन है ये आपके बंद हो जाते हैं, मतलब आपको जनरल में कंसीडर किया जा रहा है। मैरिटल स्टेटस मैरिड है, ठीक है, या फिर अनमैरिड है या फिर अदर है। जेंडर मेल है तो मेल, फीमेल है तो फीमेल, ठीक है। Are you grandson and granddaughter of freedom fighter as per the advertisement, क्या कोई आपका, ठीक है, स्वतंत्रता सेनानी रहा है, यस करेंगे, ठीक है, तो बेसिकली आपको इसका क्या लगाना पड़ेगा, पूरा डिटेल देना पड़ेगा, ठीक है। यस करेंगे तो पूरा डिटेल देना पड़ेगा, बट बेसिकली जो आपके क्या है आउटसाइड ऑफ द बिहार है उनके लिए भी ये ऑप्शन भी ब्लॉक है, जो आपका बिहार के इनसाइड में है उनके लिए ये वाला ऑप्शन क्या है खुल जाता है, जिसमें आपका सर्टिफिकेट नंबर डालना है, इशू डेट डालना है और अपलोड करना है सर्टिफिकेट का पीडीएफ, ठीक है। सेम विद द केस, ठीक है, अगर बेसिकली मैंने यहाँ पे क्या किया है, मैं बिहार का रेसिडेंट नहीं हूँ। अब ये वाला जो ऑप्शन है जो आपका डिसेबिलिटी है जिसमें आपकी 40% दिखाई होनी दिखाई देनी चाहिए, ये यस बीपीएससी मेरे द्वारा दी गई दिव्यांगता का पुनः परीक्षण करवा सकता है, जिसके आधार पर मिली दिव्यांगता ही मान्य होगी, इसमें मुझे कोई आपत्ति नहीं है। ओके, तो आप कौन से यार डिसेबल्ड है, विजुअली डिसेबल्ड है, हियरिंग डिसेबल्ड है, ऑर्थोपेडिकली है या फिर मेंटली डिसेबल्ड है, वो चूज करें, ठीक है। सर्टिफिकेट नंबर डालें और किस चिकित्सा महाविद्यालय या अस्पताल ने उसे सर्टिफाई किया उसको सेलेक्ट करें, उसका पीडीएफ अपलोड करें, ठीक है, और स्क्राइब रिक्वायर्ड यस और नो पे क्लिक करें, ठीक है। नाउ अगर आपने बेसिकली ये नो कर दिया कि आप नहीं है तो फिर आप आगे बढ़ सकते हैं। फिर आपसे पूछता है are you an ex serviceman, retired army से है, एयरफोर्स से, ऑफिसर से है, यस करें। यस कर दिया तो सर्टिफिकेट नंबर बढ़े, इशू डेट बढ़े और सर्टिफिकेट का पीडीएफ लगाए जो कि आपका 100 केबी से कम होना चाहिए। नो है तो फिर आगे बढ़ जाइए, ठीक है। पंचायती राज संस्था एवं नगर निकाय संस्थाना संस्थानांतर्गत नियुक्त एवं, ठीक है, कार्यरत शिक्षक, ठीक है। अगर आपको किसी पंचायत ने या नगर निकाय ने, ठीक है, बेसिकली कार्यरत शिक्षक है उसके अंडर में, मतलब जो स्कूल है जो कि आपका बेसिकली पंचायती राज व्यवस्था द्वारा या फिर नगर निकाय द्वारा चलाए गए है, अगर आप उसमें आप स्कूल रहे तो उस स्कूल में आपकी डेजिग्नेशन क्या रही है, यस है तो यस करें, नो है तो नो करें। यस है तो डेजिग्नेशन क्या रही है, कौन से पोस्ट पर है, ठीक है, स्कूल का नाम क्या रहा है, ठीक है, कौन सा जिला था, सर्टिफिकेट नंबर, ठीक है, ज्वाइनिंग लेटर का या फिर आपकी उसकी इशू डेट, या तो आपको एनओसी देनी पड़ेगी या फिर ज्वाइनिंग लेटर की डेट देनी पड़ेगी। तो एनओसी की डेट इशू कर दीजिए, वहाँ पर एनओसी का नंबर डाल दीजिए, ज्वाइनिंग लेटर की डेट, ठीक है, यहाँ पर डाल दीजिएगा और ज्वाइनिंग लेटर का नंबर यहाँ डाल दीजिएगा और सर्टिफिकेट को यहाँ अपलोड कर दीजिएगा, ठीक है। अगर नहीं है तो नो कर दे, ठीक है। आगे बढ़ते नाउ नेक्स्ट थिंग इज, अपनी प्रशैक्षणिक योग्यता के अनुसार इनमें से कोई एक चुने। अगर आप बीएड है, बीएड एमएड है, बीएलएड है, बीएड एड है, बीएससी एड है, ठीक है, बीपीएड है, प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में द्वितीय द्विवर्षीय डिप्लोमा धारक अभ्यर्थी संबंधित वर्ग से संबंधित सभी विषयों के लिए इसे चूज करें।
अगर ये नहीं है तो आपके पास कंप्यूटर विज्ञान है जिसमें आपका, आपके पास क्या नहीं है, बीएड नहीं है, ठीक है, बीएड धारक नहीं है, तो आप ये क्लिक करें। केवल संगीत विषय के अभ्यर्थी जो प्रशैक्षणिक योग्यता, मतलब इसमें बीएड धारक नहीं है, कक्षा 11 और 12 के लिए, ये कक्षा 11-12 के लिए, ये आपका कक्षा 6 से 8, 9 से 10, 11 से 12 सबके लिए ये चूज करें। संगीत, ललित कला, नृत्य जो कि केवल कक्षा 9 से 10 के लिए ये चूज करें। और विशेष महाविद्यालय अध्यापक मतलब स्पेशल एजुकेशन वाले ये चूज करें, ये कक्षा 9 से 10 और ये कक्षा 9 से 10 के लिए। अब नेक्स्ट स्टेप में पूछा जा रहा है आपके द्वारा उत्तीर्ण पात्रता दैट इज एलिजिबिलिटी, दक्षता दैट इज एफिशिएंसी टेस्ट, ठीक है। तो आपके द्वारा या तो बीटेट निकाला गया है, ठीक है, या फिर आपके द्वारा सीटेट निकाला गया है, तो इस पर क्लिक करें, ठीक है। Please select CTET paper first, BTET paper first, CTET paper second, PTET paper second, Bihar STET paper one, Bihar STET paper second, okay करें, ठीक है। अब बेसिकली जो आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो क्या है, या तो बीटेट पेपर सेकंड निकालो या सीटेट पेपर सेकंड निकालो, या आपने दक्षता परीक्षा 6 से 8 की निकाली हो प्रारंभिक, प्रारंभिक विद्यालय के लिए, ये जो भूतपूर्व निकाल चुके, इस पे क्लिक करें, ठीक है, ओके कर दे, ठीक है। नाउ अगर ये नहीं तो आप में से बहुत सारे लोग क्या होंगे, दक्षता परीक्षा वर्ष 2012 से पूर्व नियुक्त एवं कार्यरत शिक्षक, जो 2012 से पहले के शिक्षक है, ठीक है, जो कार्यरत है और वो बेसिकली अपनी ग्रेड्स को सुधारना चाहते हो और अपने आप को नई 9 से 12 में डालना चाहते हैं, जिसमें भी डालना चाहते हैं, वो आपका केवल दक्षता परीक्षा चूज करे। तो आप किसके टीचर रहे हैं, 6 से 8 के टीचर रहे हैं 2012 से पूर्व, ठीक है, तो इसे क्लिक करें। 9 से 10 के रहे तो इसे क्लिक करें, ठीक है, 11 से 12 है तो इसे क्लिक करें और उसका सर्टिफिकेट नंबर लगाए, इशू डेट लगाए और दक्षता का पीडीएफ लगाए, ठीक है। साथ ही साथ enter CTET BTET paper two उसका सर्टिफिकेट नंबर लगाए, इशू डेट लगाए और इसे अपलोड कर दे, ठीक है। अगर आप ये नहीं है, केवल दक्षता परीक्षा वाले नहीं है, पात्रता परीक्षा वाले हैं, तो ओके, यहाँ पे आपका सीटेट पेपर टू इस पर क्लिक करें, ओके करें, ठीक है। नाउ बिहार स्टेट पेपर वन, ठीक है, दक्षता परीक्षा, ये नवीं से दसवीं के लिए, ये वाला आपकी छठवीं से आठवीं के लिए, ठीक है। तो नौवीं से दसवीं के लिए अगर आप Hindi, English, science, maths, social science, Sanskrit, Urdu, ठीक है, माध्यमिक शिक्षा पात्रता एस्टेट चार ईयर एक्सेम्पशन, ये क्लिक कर रहे हैं तो इस पर क्लिक करें। माध्यमिक शिक्षा पात्रता STET first, Arabian, Persian, Bangla, physical education, Maithili, तो इस पर क्लिक करें, ठीक है। तो जो भी आपका नाइन टू टेंथ में है या फिर आपका जो भी आपका इलेवन टू ट्वेल्व में है वो देख लीजिएगा, उसके हिसाब से आप चूज करिएगा। जैसे कि अगर आप इलेवन ट्वेल्थ में botany, chemistry, maths, physics, English, Maithili, zoology में से, तो अपर वाले को क्लिक करें।
Economics, geography, history, home science, philosophy, political science, psychology, sociology, Arabic, Bangla, Hindi, तो नीचे वाले को क्लिक करें, ठीक है। नाउ अगर इनमें से कोई और है तो अन्य को क्लिक करें, ठीक है। नेक्स्ट थिंग इज, हालांकि इन पॉइंटों को क्लियर कर देना, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हो, अगर आप तीनों पेपर भरना चाहते हो तो तीनों के लिए क्लिक कर देना, अगर इनमें से कोई एक भरना चाहते हो तो एक के लिए क्लिक कर देना। भाई मैं सिक्स टू एट का देना चाहता हूँ, वैकेंसी ज़्यादा है तो मैं तो सिक्स टू एट पे क्लिक कर दूंगा, ठीक है। Now enter paper second BTET paper two दक्षता परीक्षा सर्टिफिकेट नंबर। अब देखिए ये थोड़ा सा ट्रिकी है, यहाँ पे आप बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो रहे हैं कि इसमें क्या भरे। तो देखो सीटेट पेपर टू, अगर आपके पास सीटेट की मार्कशीट होगी, जो पुरानी मार्कशीट होती थी उनमें सीरियल नंबर आता था, ठीक है, तो लोग उससे काम चला लेते थे। बट अगर नई वाली मार्कशीट जो अब डिजी लॉकर में आ रही है इनमें सीरियल नंबर नहीं आता, तो उसमें क्या लिखा रहता है, रोल नंबर लिखा आता है। तो आप चाहे तो इस सर्टिफिकेट नंबर में रोल नंबर डाल दे, ठीक है, या अपना रोल नंबर लिख दे, ठीक है, और इशू डेट जब आपका रिजल्ट निकला है वो डाल दे, ठीक है, और अपनी उस मार्कशीट की फोटोकॉपी क्या कर दे, अपलोड कर दे, ठीक है। बीटेट पेपर टू में साइड में जो बीटेट रहता है उसमें साइड में आपका सर्टिफिकेट नंबर दिया रहता है, तो आप उसे अपलोड कर सकते हो। और दक्षता परीक्षा में भी आपके सर्टिफिकेट नंबर होते हैं तो आप उन्हें अपलोड कर सकते हैं। अगर नहीं है, बाई चांस नई मार्कशीटों में नहीं आ रहा है तो रोल नंबर डाल दीजिए। अब आप कहोगे आप कैसे कह रहे हो ये शुरू, देखो बेटा ये केवल फॉर्म फिलिंग की प्रोसीजर है, ठीक है, कि आप बेसिकली एग्जाम दे सकते हो। जब हम बेसिकली जब आपका वो करेंगे, ठीक है, मैचिंग करेंगे, जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी, तो मैं उस मार्कशीट से, जो आपकी मार्कशीट है, जो आपका सर्टिफिकेट है, मैं ये भी तो चेक करूंगा कि भाई इसमें है भी कि नहीं। अब सीटेट की मार्कशीट में, नई वाली मार्कशीटों में आता ही नहीं है, ठीक है, तो अगर आता नहीं है तो एटलीस्ट रोल नंबर तो तुमने सही लिखा है ना, तो वो उस रोल नंबर को वेरीफाई करता है कि हाँ भाई तुम्हारी मार्कशीट है, तुम ही हो। इसलिए होता है ये सारी चीज़। ये अभी से थोड़ी तुम्हारा रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ये तो बहुत बात की चीज़ है, रिजेक्ट नहीं होगा, सब एक्सेप्टेड होगा, ठीक है। लास्ट टाइम भी बहुत सारे स्टूडेंटों ने वही भरा था, लास्ट टाइम की वीडियो देख लेना, मैंने लास्ट टाइम भी यही बोला था और बहुत सारे सेलेक्टेड भी है, ठीक है। आप इनमें से किस विद्या अध्यापक की अनिवार्य अर्हता रखते हैं, शिक्षा विभाग के विद्यालय अध्यापक तक के लिए या फिर कल्याण विभाग के पिछड़ा एवं अति पिछड़ा वर्ग विद्यालय अध्यापक या प्रधानाध्यापक के लिए, ठीक है। तो बेसिकली आपका जो पोस्ट है वो शिक्षा विभाग के विद्यालय अध्यापक पद के लिए आप इसे चूज कर ले, ठीक है ना।
कुछ लोग ये भी चूज कर सकते हैं, कल्याण विभाग के पिछड़ा और अति पिछड़ा वर्ग, ठीक है, तो डबल भी चूज कर सकते हैं, सिंगल भी चूज कर सकते हैं, बट बेसिकली जो आपकी पोस्ट है वो आपका विद्यालय अध्यापक पद के लिए, तो ऊपर वाला चूज कर लीजिएगा। देखिए प्रधान अध्यापक तो आप बन नहीं सकते क्योंकि टीचर्स की पोस्ट है, सीधी सी बात है, ठीक है। हायर सेकेंड वो सीनियर हायर सेकेंडरी की पोस्ट है, प्रिंसिपल तो बना नहीं देंगे, पहले वाइस प्रिंसिपल बनो उसके बाद तो प्रिंसिपल बनोगे, ठीक है। लैंग्वेज, लैंग्वेज अब इस पे स्टार है मैंडेटरी, कौन सी लैंग्वेज आप चूज कर रहे हो, उर्दू, बांग्ला, हिंदी, जो भी आपकी लैंग्वेज आप चूज कर रहे हो, मैंने हिंदी चूज कर दी। डेट ऑफ बर्थ, ठीक है, डाल दीजिएगा जो भी है आपका, मंथ डाल दीजिएगा, ईयर डाल दीजिएगा। एड्रेस जहां आप रह रहे हो वो आपका परमानेंट एड्रेस है तो वो डाल दीजिएगा, ठीक है। अगर आप आउट ऑफ सिटी रह रहे हो तो एड्रेस वन डाल दीजिए और परमानेंट एड्रेस में आपका नीचे अलग से कॉलम दिया गया है, वहां आप अपना परमानेंट एड्रेस डाल दीजिए। नहीं तो अगर आपका परमानेंट एड्रेस, ठीक है, और आपका करस्पॉन्डेंट एड्रेस सेम है तो यहाँ पे भी वही भरा जाएगा और यहाँ पे भी वही भरा जाएगा। नेक्स्ट थिंग is state डाल दीजिएगा, पिन डाल दीजिएगा, सेम इधर स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, पिन, ये सारी चीज यहाँ डाल दीजिए। You have required essential qualification criteria for this post as mentioned in the advertisement. अब हम जिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं <coughs> उसकी सारी चीज मेरे पास है कि नहीं, सारी चीज है तभी तो फॉर्म भर रहा हूं भाई, नहीं होती तो भाई नो लगा देता, ठीक है। तो यहां लिखा आ जाएगा क्या, sorry you are not eligible for the above post, तो मतलब वो लगाने का कोई फायदा नहीं है, तो आपको क्या लगाना पड़ेगा, यस। अपना ईमेल आईडी डालिएगा और ये ईमेल आईडी आपका जब तक आप नहीं निकाल लेते एग्जाम तब तक रहेगा। कंफर्म करिए ईमेल आईडी को, ठीक है। अपना मोबाइल नंबर डालिए, गेट मोबाइल एटीपी पे क्लिक करिए, मोबाइल का एटीपी आएगा, ओ, ओ सॉरी मोबाइल ओटीपी पे क्लिक करिए, मोबाइल का ओटीपी आएगा, उस ओटीपी नंबर को डालिए। अगर नहीं आ रहा है तो रीसेंड का ऑप्शन आएगा, ठीक है, रीसेंड पे क्लिक करिए। तब भी नहीं आ रहा, बाहर जाके खड़े होके मोबाइल पे दो मिनट के लिए नेटवर्क का वेट करें, ठीक है। जो उसमें ऑप्शन होता है, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं क्या, एयरप्लेन, उसको बंद करके चालू कर ले, नेटवर्क रिफ्रेश आ जाएगा, आपका ओटीपी आने लगेगा। कैप्चा, जो भी यहाँ कैप्चा दिया हो, ठीक है, जैसे यहाँ कैप्चा दिया है क्या थ्री एस एक्स स्मॉल में एस एक्स और सेवन एच, ठीक है, बट ये कैप्चा हर किसी के लिए अलग अलग होते हैं, तो आप जब भरोगे तब कुछ और लिखा होगा। जब आप ये कर सब कर दोगे तो आप क्लिक करोगे सबमिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म। अब मैंने ऊपर कोई चीज़ नहीं भरी है इसलिए आगे नहीं बढ़ रहा, बट ये मैं ऑलरेडी फॉर्म भर चुका हूँ, तो इसके बाद क्या आता है वो मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। इसके बाद कुछ ऐसा आपके सामने एक पेज खुलेगा जिसमें आपका लिखेगा registration submitted, dear candidate your registration number has been successfully submitted. Exam का नाम, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, आपका यूजर नेम, आपका पासवर्ड और लॉगिन करना है आपको जाके वापस से जहां से हमने फॉर्म भरना चालू किया था वहां पे।
तो देखिए इस चीज़ का या तो प्रिंट निकाल लीजिएगा, या फिर इसे सेव कर लीजिएगा, या फिर मोबाइल में फ़ोटो खींच के रख लीजिएगा, ये बहुत काम आएगा, है ना। वरना आधे से ज़्यादा ये करते हो कि सर हमारा यूज़र नेम खो गया, सर हमारा पासवर्ड खो गया, सर रजिस्ट्रेशन नंबर खो गया, अब क्या करें, अब तो दुनिया में कुछ बचा ही नहीं है। फिर आप क्या करोगे, वापस से इस साइट पे आओगे, ठीक है, और वापस से आप आ जाओगे कहाँ पे, बीपीएससी पे। अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करोगे, बीपीएससी ऑनलाइन पे क्लिक करोगे, ये नया पेज खोलेगा, ठीक है, और नए पेज में ये आपको यहाँ ले आएगा। तो जो अभी आपको यहाँ पे, ठीक है, मैंने दिखाया था आपको ऐसे, जब ये आएगा रजिस्ट्रेशन सबमिटेड सक्सेसफुली, तो यहाँ लिखा होगा यूजर नेम पासवर्ड, है ना। इस यूजर नेम पासवर्ड को आप यूजर नेम यहाँ डालिए, पासवर्ड यहाँ डालिए, जो कैप्चा यहाँ पे होगा वो आपको कैप्चा डालना पड़ेगा। आपके टाइम में जब आप फॉर्म भरोगे, अभी मेरे पास क्या लिखा हुआ P F J two A, वहाँ पे कुछ S J three four A X two, जो भी आप आ, उस टाइम खोलोगे उस टाइम कैप्चा जो होगा वो डाल के लॉग इन कर दीजिएगा। जैसे ही आप लॉग इन कर दोगे वैसे ही आपका क्या होगा, एक नई वो चीज़ खुलेगी, ठीक है। तो ऐसा आपका आ जाएगा, कैंडिडेट का नाम, father name, mother name, husband name, mobile name, email, do you have essential qualification, nationality, permanent address, ठीक है, ग्रैंडसन, डॉटर ऑफ, जो भी आपने चूज किया होगा, registration number, registration date, gender, DOB, marital status, physically disabled, nature of disability, percentage of disability, concessional fees या फिर कैटेगरी। अभी ये मैंने ब्लर कर दिए क्योंकि यूट्यूब पॉलिसीज है, दिखाई नहीं जा सकते, ठीक है ना। या फिर आप एक चीज कर सकते हैं, पहले तो यहाँ पे देखिए डैशबोर्ड चेंज पासवर्ड लॉकआउट। अब हो सकता है उसने जो पासवर्ड दिया हो, ठीक है, वो थोड़ा ऊट पटांग हो। आप यहाँ पे जाके चेंज पासवर्ड पे क्लिक करोगे तो आएगा एंटर ओल्ड पासवर्ड जो उन्होंने दिया है। फिर दो कॉलम आएंगे, एंटर न्यू पासवर्ड, अपना न्यू पासवर्ड अपना खुद का बना लेगा, कंफर्म न्यू पासवर्ड उसको कंफर्म कर देना, ओके कर देना, पासवर्ड चेंज हो जाएगा, वो तुम्हारा हो जाएगा, ठीक है। बात करें आगे, you have not completed your application process, please make payment, ठीक है, आपने अभी तक अपने रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस को कंप्लीट नहीं किया है, पेमेंट करें। जैसे ही आप यहाँ क्लिक here for payment पे क्लिक करोगे, ठीक है, आपका ऐसे एक नया इंटरफेस खुल के आएगा जहाँ पे registration number, candidate name, father और husband name, DOB, category, sex, available concessional fees, grand daughter, daughter of freedom fighter, physically disabled, nature disability, percentage of disability, examination fees, fees involve, ये सारी चीजें होंगी। प्रोसीड पे क्लिक कर दीजिएगा।
फिर आपसे पूछेगा कि आप किस आईसीआईसीआई बैंक मर्चेंट कौन है, Bihar public service commission, net banking से पे करना चाहते हैं, डेबिट कार्ड से पे करना चाहते हैं, क्रेडिट कार्ड से पे करना चाहिए थे। ट्रांजैक्शन आईडी, अमाउंट जो भी आपका हो, जिस भी पोस्ट के लिए आओगे उस हिसाब से आपका अमाउंट लगेगा। अगर आपने और कुछ चूज़ किया तो आपको, मतलब आधार छोड़ के और कुछ चीज़ किया तो आपको एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे क्या, दो सौ रुपये। मोबाइल नंबर डाले, ईमेल आईडी डाले, पेयर नाम डाले, ये ऑप्शनल है, चाहे तो इन्हें आप नहीं भी डाल सकते, बट डाल दीजिएगा, आपके मोबाइल पे आ जाएगा, अच्छी बात है। प्रोसीड नाउ करें, जैसे ही प्रोसीड नाउ करोगे, reference number, registration name, candidate name, exam name, examination fees और पेमेंट स्टेटस, ये सक्सेस लिखा आ जाएगा। बैक टू डैशबोर्ड क्लिक कर लेना, ठीक है। इसको फिर आप बेसिकली क्या करोगे, आगे फर्दर पोस्ट प्रोसीड करोगे, ये आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो गया। तो ये जो रजिस्ट्रेशन है आप चौदह तारीख तक कर सकते हो, ठीक है। अब इसके बाद चालू होगी दस तारीख से फॉर्म फिलिंग की प्रोसेस। तो वो फॉर्म कैसे फिल होगा वो जब दस तारीख आ जाएगी तो उससे रिलेटेड मैं आपका वीडियो बना दूंगा। बाकी मैंने आप सभी को एक चीज़ बहुत अच्छी बता दी है कि अगर आपको अभी भी कोई डाउट है कि मैं एलिजिबल हूँ नहीं हूँ, क्या करूँ, किससे पता करूँ, किसी यूट्यूब चैनल से, ठीक है, कोई सही नहीं बता पा रहा, तो आप क्या कर सकते हैं बेसिकली जब आप इधर आएंगे, जब ये वाला इंटरफेस खुल जाएगा, ये कैसे खुलता है, अप्लाई ऑनलाइन पे जाइए, एक लिंक आएगी, लिंक पे क्लिक करिए, नीचे जाइएगा, इस नंबर पे कॉल करें। ना हो सकता है भाई बीपीएससी कमीशन है, बहुत सारे लोग लगा रहे होंगे, अभी तक किसी यूट्यूब चैनल ने तुम्हें ये नंबर नहीं बताया, वो तो समहाउ मेरी नज़र पड़ गई इसलिए मैंने आपको बता दिया, आपके साथ शेयर कर दिया। बाकी मैंने भी कुछ अपने सोर्सेस को बोला है कि वो कल या परसों तक मुझे पता करके बताए कि वो फीमेल वाला जो मैटर है वो क्या मैटर है, क्या 82 नंबर वाली फीमेल दे सकती है अदर स्टेट की या फिर नहीं दे सकती है। बट आप भी थोड़ी सी अपनी तरफ से कोशिश करें और इस नंबर पे कॉल करें, ठीक है, उठा लेते तो बहुत अच्छी बात है, वरना एक दो दिन में आपका पता लग ही जाएगा। तो मिलते हैं आपका 10 तारीख को, कैसे आगे का फॉर्म भरेंगे, रजिस्ट्रेशन जरूर कर लीजिए क्योंकि रजिस्ट्रेशन की जो आखिरी डेट है वो वैसे 14 है, बट अगर आप लेट फाइन के साथ कर सकते हो तो 17 है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then जय हिंद जय भारत।